सबसे पहले मैं शुरुआत करूँगा लतलाल कटारिया जी आपसे क्योंकि हर्याना का मसला भी है पंजाब का भी मसला है आपके इंद्री मंतरी हैं आप सेंसिटिविटी को बहुत अच्छी तरह समझते हैं मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि कैप्टरिन अमरिंदर सिंग का बयान आया उन्होंने बयान में ये कहा कि अगर समस्याओं का हल नहीं निकला तो इससे राष्टी सुरक्षा पर समझोता भी हो सकता है और खत्रे में भी पड़ सकती है क्या मायने निकाले जाए इस बयान के क्या कोई ऐसा इंपूट है कि कुछ गलत लोग इस आंदोलन को ड्राइब कर रहे हैं इसमें गुसने की कोशिच कर रहे हमारे किसान भाईयों के अंदोलन में देखिए कि यह जो किसान अंदोलन है हमें तो ऐसा लगता है कि पंजाब से इसकी जड़े जुड़ी हुई है और कैप्टन अमरिंदर सिंग जो है इसको एक नई दिशा देने की कोशिच कर रहे हैं वास्तम में इस अंदोलन के पीछे हमें ऐसा लगता है कि कॉंगर्स पार्टी जिसका जहाज डूब रहा है और उसके बड़े बड़े नेताओं ने इन चुनाओं में यह कहा है नतीजे आने पर बिहार और अन्य राजों क के कपिल सिब्बल ने कहा है और कॉंगर्स के ही वरिष्ट नेता गुलाम नभी अजाद ने कहा है कि चुनाओं हारना कांगर्स की नियती बन चुकी है उस फ्रस्ट्रेशन में से ही कॉंगर्स पार्टी ने इस किसान अंदोलन को पीछे से हवा दी और उसी का परिणाम आज देश में ये देखने को मिल रहा है अन्य था भारत की संसद ने तो बहुत बेहतरीन ढंग से किसानों के हख में ये तिनों जो क्रिशी बिल हैं वो पास कर दिये थे जो किसानों की आमदिनी को दुगना करने के लिए उनका मान और संबान बढ़ाने के लिए बहुत ही बेहतरीन ढंग से कदम उठाए गई थे लेकिन कैंडर सरकार की भी अपनी एजनसी होती है अरिणी सिंग्जी की हो सकती है आपकी भी है हरियाना सरकार की भी है मैं आपसे जानना चाहता हूं जो शब्द उनोंने कहा है कि राजिकी पंजाब की आर्थिक सिती पर असर पढ़ रहा है और इसका असर नैशनल सेकिरूटी पर भी पढ़ रहा है तो क्या कहीं रास्ट विरोधी थाकते तो इस आंदोलम में गुसने की कोशिश नहीं कर रही है गुस तो नहीं रही है क्योंकि जस्टिन टूडो भी बो किसान भाई हमारे घर के लोग हैं हमारे भाई हैं हमारे अन्दाता हैं हम उनकी फिकर करना जानते हैं तो क्या इसके पीछे आपको कुछ दिखाई दे रहा है कोई रास्ट विरोधी थाकते गुस रही है क्या मुरिंदर सिंग ये जताने की कोशिश कर रहे थे देखिए किसान हमारे अन्दाता हैं और भारत को फूड स्क्योर्टी के मामले में आतम निर्बर बनाने में हिंदुस्तान के किसानों ने बहुत जबरदस्त रोल प्ले किया है और आज जो भारत अनाज के मामले में भीक का कटोरा लिये दूसरे देशों के सामने खड़ा रहता था हिंदुस्तान के किसानों ने दिन रात इतनी मेहनत की और सरकारों ने उनकी मदद भी की और मोदी जी के नेत्रीतम में तो पिछले छे वर्सों के अंदर उनकी इंकम में और उनकी फसलों के मुल्य में जो वृद्धी हुई है वो काबिल ये तारीफ है लेकिन यहाँ पर ये भी बास सच है कि अंदोलन किसानों का सांति पुरुन ढंग से शुरू हुआ लेकिन अगर हम भारत वर्स के अंदर अंदोलनों के इत्यास को लगाएं तो समय समय पर ऐसे हमारे सामने जो है वाक्या आते रहते हैं कि असमाजिक तत्व भी जो है उस अंदोलन के बीच में घुस जाते हैं और देश की अंत्रिक सुरक्षा के साथ खिलवार करने की कोशिस करते हैं ऐसा हमने अभी ताजा ही कई अंदोलनों के अंदर देखा है चाहे वो साहिन पाग का मसला है और चाहे ही वो उत्तर पर देश के अंदर अभी पीछे जो घटना हुई थी तो इस परकार की ततब भी ऐसे अंदोलनों में सामिल होने का खत्रा बना रहता है लेकिन भारत सरकार की उसको पर कड़ी नजर बनी हुई है तो क्या ऐसे लोग इस अंदोलन में शामिल हो चुके हैं क्या आपको लगता है क्योंकि मनोश्तिवारी ने भी कहा कि टुकले टुकले गैंग वाले घुसना चाह रहे हैं शाहिन भाग की दादी दावायर पर घुशना करके गई बिल्किस बानों कि मैं वहां जा रही हूँ पुलिस ने उनको समझा बुजा के वापस बेजा क्या ऐसे लोग इस सामाजी जिनको आप कह रहे हैं रास्ट विरोधी जिनको आप कह रहे हैं क्या किसान भाईयों के अंदोलन में घुश गए हैं सरकार की क्या जानकारी है देगे आज जो बाचीत के चार दौर पुरे हो चुके हैं और बहुत शांती पुरुन महुल में आज की बाचीत किसान संक्ठनों के साथ हुई है पांस तारीक को फिर होगी और हमें लगता है कि जो किसानों की जिग्यासाँ हैं उन जिग्यासाओं का समधान कर लिया जाएगा और सरकार इस अंदोलन के बीच में कुछ जो असमाजिक तत्वों के प्रवेस होने का जो डर बना हुआ है उस डर को भी सरकार और अजेंसियां बड़ी नद्दीकी से देख रही है हमने पहले भी दूसरे अंदोलनों में ऐसे असमाजिक तत्वों को अडेंटिफाई करके उनके किलाफ कारवाई की है और अब फिर अगर किसान अंदोलन की आड में कुछ इस प्रकार के तत्व भारत की एकता और अखंड़ता के साथ खिलवाड करने का अकसरियंतर रचते हैं तो ऐसे हर व्यक्ति को बेनकाब करके भारत के कनून के दारे के अंदर लाया जाएगा